अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा एजिंग के साइन नज़र आते हैं, स्किन पर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ छाइयाँ हैं और आपकी स्किन का ग्लो खो गया है, तो आपके लिए एक बहुत ही खास रेमेडी मैं लेकर आई हूँ। तो सबसे पहले इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए यहाँ पर बेसन। तो मैंने ये लिया है दो चम्मच बेसन। बेसन के इस्तेमाल से कलर साफ़ होता है, स्किन पर जमा गंदगी निकल जाती है और बेसन के इस्तेमाल से हमारी स्किन लाइटन टाइटन ब्राइटन बनती है और बहुत ही यंग बनती है। अब आपको इसमें आधा चम्मच डाल देना है बूरा। अगर आपके पास बूरा ना हो तो आप चीनी को मिक्सी के जार में डालकर दरदरा सा पीस कर तैयार करें और उसका इस्तेमाल करें। और अब आपको जो थर्ड इंग्रेडिएंट लेना है वो स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पर आपको लेना है एक चम्मच coffee पाउडर। Coffee पाउडर के इस्तेमाल से स्किन लाइटन टाइटन ब्राइटन तो होती है, साथ ही स्किन पर जो भी झुर्रियाँ झाइयाँ हैं वो निकल जाती हैं और स्किन पर एक बहुत ही अच्छी चमक आ जाती है और आपकी स्किन पर जो भी Blackheads Whiteheads है वो सब इससे रिमूव हो जाते हैं। Coffee लगाने से स्किन पर एक अमेजिंग निखार देखने को मिलता है। अब आपको इसमें एक ख़ास चीज़ और डालनी है और वो है नींबू का रस। देखिए, अगर आपकी स्किन को नींबू सूट करता है तभी आप इसमें नींबू का रस डालें, वरना आप नींबू को स्किप कर दें। अगर आप इसमें नींबू नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें डालें टमाटर का रस। मैंने यहाँ इसमें एक चम्मच नींबू का रस डाला है। अगर आप नींबू का रस नहीं डाल रहे हैं तो एक चम्मच टमाटर का रस इसमें डालें। इस रेमेडी को बनाने के लिए हम सारी चीज़ें ऐसी इस्तेमाल कर रहे हैं जो हमारे घर में आसानी से हमें मिल जाती हैं और ये सभी चीज़ें नेचुरल हैं तो स्किन के लिए ये बहुत ही अच्छी हैं। अब आपको इसमें डालना है गुलाब जल। तो मैंने इसमें एक चम्मच गुलाब जल डाल दिया है और अब आप इसमें एक ख़ास चीज़ और डालेंगे और वो है ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल ना हो तो आप इसकी जगह पर दो विटामिन ई के कैप्सूल इसमें डाल सकते हैं, बादाम ऑयल इसमें डाल सकते हैं या फिर नारियल ऑयल भी इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ आधा चम्मच ऑलिव ऑयल डाल दिया है। ऑलिव ऑयल के इस्तेमाल से स्किन बहुत ही ज़्यादा शाइनी हो जाती है, स्किन से ड्राइनेस रिमूव हो जाती है और स्किन पर जो भी झुर्रियाँ झाइयाँ हैं वो भी ख़त्म हो जाती हैं, स्किन बहुत ही यंग लगने लगती है। अब आपको सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ये गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा गुलाब जल और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह भी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है मेरे को, तो मैं इसमें थोड़ा सा गुलाब जल और डाल रही हूँ। अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। गुलाब जल स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। गुलाब जल के इस्तेमाल से स्किन पर नमी बनी रहती है, स्किन हाइड्रेट रहती है और स्किन पर बहुत ही अच्छी फ्रेशनेस आती है। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इस तरीके की कंसिस्टेंसी इसकी आपको रखनी है। किसी भी रेमेडी को बनाने के सही तरीके के साथ साथ उसे लगाने का सही तरीका भी पता होना ज़रूरी होता है। अगर हमें रेमेडी का लगाने का सही तरीका नहीं पता है तो उसका अच्छा रिजल्ट हमें नहीं मिल पाएगा। तो सबसे पहले आपको इसे लगाना कैसे है वो बताती हूँ। सबसे पहले तो आप अपने फेस को अच्छे से धोकर साफ़ कर लें और इस तरीके से इसे हल्के हाथों से मसाज करते हुए आपको लगाना है। इससे आपकी स्किन पर दो काम होंगे, एक तो स्क्रब होगा और साथ ही मसाज भी होगी। देखिए, हमने जो इसमें बेसन और Coffee डाला है उससे आपकी स्किन का स्क्रब होगा और जो हमने इसमें ऑलिव ऑयल डाला है उसके इस्तेमाल से आपकी स्किन पर अच्छी चमक आएगी।
इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपकी स्किन से झुर्रियाँ झाइयाँ रिमूव हो जाएंगी, स्किन बहुत ही यंग हो जाएगी। इस तरह आपको चार से पाँच मिनट तक मसाज करनी है और उसके बाद एक मोटी सी इसकी लेयर लगाकर अपनी स्किन पर ऐसे ही दस मिनट के लिए आपको इसे छोड़ना है। और दस मिनट बाद आप देखेंगे कि ये जो है वो स्किन पर सूख जाएगा। फिर जब ये सूख जाएगा तो आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा कच्चा दूध लेना है और इसमें एक कॉटन बॉल को डिप करना है और फिर इसे इस तरह हल्के हल्के से इस तरह दूध की सहायता से इसे गीला करते हुए हटाना है। आप चाहें तो हाथों से भी दूध लगाकर इसके ऊपर फिर इसे गीला करते हुए हल्के हाथ से रब करते हुए इसे निकाल दें। फिर नॉर्मल वाटर से धोकर इसे साफ़ करें। अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।